ये LIC की वैकेंसी है और बेसिकली ये जयपुर प्रथम व द्वितीय जो सर्किल है, व्रत है, उनके लिए होने वाली है। इसमें चयन के लिए एप्लीकेशंस इनवाइटेड हैं। अब हम इसकी बेसिक डिटेल्स जो है वो जानने वाले हैं। सबसे पहली बात, इसका जो स्टाइपेंड और अन्य लाभ जो होंगे उनके बारे में हम जान लेते हैं। तो यहाँ पर मेंशन किया हुआ है कि जो पहला साल होगा आपके चयन के बाद में, उसके लिए आपको दस हज़ार रुपये प्रति माह दिए जाएंगे। उसके बाद जब आप एक साल कंप्लीट कर लेंगे तो आपको द्वितीय वर्ष में जब आपका दूसरा साल होगा उसमें आपको नौ हज़ार रुपये प्रति माह दिए जाएंगे। और जब आप दो साल कंप्लीट करने के बाद तीसरे वर्ष में प्रवेश करेंगे तो आपको तृतीय वर्ष में आठ हज़ार रुपये आठ हज़ार रुपये प्रति माह दिए जाएंगे। साथ ही साथ में एक इनकी जो क्राइटेरिया है वो क्राइटेरिया ये है कि आपको जो सेवेंटी फाइव परसेंट स्टाइपेंड का वो प्रति माह के अंत में दिया जाएगा। मतलब आपको सैलरी जो होगी वो आपको महीने के लास्ट में दी जाएगी और बकाया जो ट्वेंटी फाइव परसेंट स्टाइपेंड है वो आपको जब आप एक साल या साल कंप्लीट कर चुके होंगे तो उसके बाद में जो वैतनिक वर्ष होगा उसमें वो पच्चीस परसेंट दे दिया जाएगा। It means कि अगर आप पहले साल में हैं तो आपको जो है तो दस हज़ार रुपये हैं, इस दस हज़ार रुपये का पचहत्तर परसेंट मतलब पचहत्तर सौ रुपये प्रति माह दिया जाएगा और जो पच्चीस सौ रुपये बच जाएंगे वो आपके जमा होते रहेंगे। जब आपकी साल कंप्लीट हो जाएगी तो आपको पच्चीस सौ गुणा बारह के अकॉर्डिंग एक साथ पैसे दिए जाएंगे और इसके अलावा नौ सात हज़ार पाँच सौ प्रतिवर्ष। द्वितीय वर्ष में नौ हज़ार का पचहत्तर परसेंट रहेगा और पच्चीस परसेंट का बारह से गुणा करके साल के अंत में, और तृतीय वर्ष में आठ हज़ार रुपये का पचहत्तर परसेंट आपको सैलरी दी जाएगी और बारह जो बचा हुआ पच्चीस परसेंट उसको बारह से गुणा करके साल के अंत में दिया जाएगा। तो ये इसका क्राइटेरिया है। अब आप जब ये व्यवसाय शुरू करेंगे तो इसमें आपको कमीशन भी मिलेगा। आपकी जो प्रोडक्टिविटी रहती है, जितनी आप स्कीम्स LIC की दे पाते हैं कंज्यूमर्स को या कस्टमर्स को, उसके अकॉर्डिंग आपको इंसेंटिव दिया जाएगा। और अगर आप टू व्हीलर लेना चाहते हैं तो उसके लिए जो आपको कुछ बेनिफिट्स हैं वो भी दिए जाएंगे। अब तीन साल जब आपकी कंप्लीट हो जाएगी, ये जो तीन साल का क्राइटेरिया आप पूरा कर लेते हैं तो आपको जो है या कैंडिडेट को जो है वो मुख्य जीवन बीमा सलाहकार जो होता है उसकी योग्यता मिल जाती है। और इसके ऊपर शर्तें कुछ होंगी जो आपको डिटेल में जब आप इसके लिए आवेदन करेंगे तब बता दिया जाएगा। अब चयन हेतु क्या क्वालिफिकेशंस रहनी है, तो सबसे पहले इसमें जो क्वालिफिकेशन है वो या तो आप ग्रेजुएट हो स्नातक जिसे आप हिंदी में कहते हो या इसके इक्वल डिग्री की जो एलिजिबिलिटी है उसके बारे में बात करते हैं। तो एज जो है, आयु जो है वो 21 साल से लेकर 35 साल तक होनी चाहिए। जो गई हुई जन्मदिन, गया हुआ जन्मदिन है उसके ऊपर आधारित। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और जो एक्स सर्विस मैन है, भूतपूर्व सैनिक है और सेल्स और मार्केटिंग का जो एक्सपीरियंस रखते हैं उन कैंडिडेट्स के लिए एज जो है वो 40 साल तक है। जो है वो 21/10/2022 शुक्रवार रहने वाली है। इसके अंदर एक एग्ज़ाम भी होगा, उस एग्ज़ाम की तारीख 28/10/2022 शुक्रवार रहने वाला है। अब अन्य नियम में शर्तें देख लेते हैं इसकी। एप्लीकेंट जो है वो नगरीय शाखा के कार्य क्षेत्र में जो उसकी जो उसकी टेरिटरी है उसमें एक साल पहले का निवासी होना चाहिए। मतलब ये जयपुर की वैकेंसीज है तो जयपुर प्रथम और द्वितीय जो है उसमें आप एक साल से रह रहे हो। दूसरी, भारतीय जीवन बीमा निगम के कर्मचारी, केंद्र अथवा राज्य सरकार के कर्मचारी और निगम के जो एजेंट पहले से हैं उनके पति या पत्नी इस आवेदन के लिए योग्य नहीं है। ये केवल ऐसे कैंडिडेट्स के लिए हैं जो इन तीन या चार कैटेगरीज में नहीं आते। सेवानिवृत्त कर्मचारी मतलब रिटायर्ड एम्प्लॉयज़ या फिर फॉर्मर एजेंट्स जो है वो भी आवेदन के योग्य नहीं है। अप्लाई कैसे करना है, तो जो आवेदन का फॉर्म है आपको और जो डिटेल्ड इंफॉर्मेशन है वो आपको ये जो दो एड्रेस दिए हुए हैं, करियर शाखा जयपुर प्रथम वाली जो कि नेहरू पैलेस टोंक रोड पे है और दूसरा जो है वो Arcade International Complex Ajmer Road Jaipur Rajasthan पे है। यहाँ से आप सारी डिटेल्स ले सकते हैं, आप यहाँ जाकर मिल लीजिए। आप इनके फ़ोन नंबर दिए हुए हैं, कांटेक्ट भी कर सकते हैं। लास्ट एंड फाइनल थिंग, ये भर्ती जो है वो केवल जयपुर नगर के, जयपुर शहर के नगरीय सीमा के निवासियों के लिए ही लागू है। तो ये केवल और केवल जयपुर शहर के लिए है। अगर आप लोग इसमें अप्लाई कर रहे हैं तो अपॉर्चुनिटी अच्छी है। जो भी इसमें अप्लाई करना चाहते हैं उन सभी को all the best. Thank you so much for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में। Best wishes from the Skilled Youth Gurukul YouTube channel family.